चलिए फ्रेंड्स, बनाते हैं मंगलवार special veg thali. Pure veg thali है, बहुत ही सिंपल है लेकिन बहुत स्वादिष्ट थाली मैं बनाने वाली हूँ। और सिंपल सा किचन है और बहुत ही मिडिल क्लास जो हमारा किचन है उससे जो सुपाच्य भोजन बनता है दिन की लंच थाली, खासकर बिहारी घरों में जो दाल चावल सिंपल बनते हैं वही recipe दिखाती हूँ। और हमेशा की तरह यहाँ पर मेरा दाल चावल चढ़ा हुआ है। स्वागत करती हूँ अपने cooking वीडियो में। और डेली मेरी bihari thali recipe आती है, बहुत ही सिंपल तरीके से कम इंग्रेडिएंट के साथ जो भी मेरी थाली में recipe बनती है ना वो मैं दिखाती हूँ, जिसमें बहुत सारे लोगों को आइडिया भी मिल सके कि कम सामान में भी अपना जो थाली है ना बहुत ही स्वादिष्ट और हेल्दी थाली आप बना सके। तो आज की थाली में ना मैं बैगन का भरता बनाने वाली हूँ और एक बहुत ही अच्छी recipe मैं बनाने वाली हूँ। वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। और देखिए ये करेला है ना, तो आज मैं करेला की सब्ज़ी भी बनाऊंगी। तो ये छोटा वाला करेला है, बहुत तरीके से सब्ज़ी बनता है। तो अब गर्मी स्टार्ट हो गया है तो जो भी मेरी थाली आएगी ना तो वो समर स्पेशल थाली बनेगी। और यहाँ पर मैं बैगन का भरता बना रही हूँ। तो देखिए बैगन का भरता कई तरह से बनते हैं और बीच से कट लगा के देख ले, कीड़े वगैरह तो नहीं हैं। और इसमें तीन से चार कलियां लहसुन की खोस देंगे। और देखिए हरी मिर्च भी इसमें डाल के बनते हैं। लेकिन आज का बैगन का भरता ना आपको बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। तो चलिए इसमें सिर्फ मैं लहसुन खोस देती हूँ और तब तक कढ़ाई चढ़ा हुआ है, मैं फ्राई करूँगी थोड़ा सा हरा चना। और जो भी मेरे फैमिली के लिए काफ़ी जो मतलब फ़ायदेमंद होता है तो वो recipe मैं ज़रूर बना करके खिलाती हूँ। मॉर्निंग में तो मतलब रोटी वगैरह बनते ही है, लेकिन जब मैं लंच थाली तैयार करती हूँ तो मतलब फिर भी मैं बीच में जो भी अच्छा लगता है मैं देती हूँ। तो यहाँ पर देखिए ये हरा चना है जो काफ़ी हेल्थ के लिए भी काफ़ी बेनिफिशियल है। चाहे तो कच्चा खाए, कई बार मैं अपनी थाली में सलाद भी दिखाई हूँ इसका, और ऐसे तो नींबू प्याज के साथ भी देती हूँ, लेकिन कभी-कभी इसको हल्का सा गर्म करके दे देती हूँ, जिसमें एकदम हल्का नमक डालना है, थोड़ी सी हल्दी और एकदम हल्का गर्म करके। तो कोई भी मतलब रूप में आप हरा चना ज़रूर खाएँ, और नहीं तो आप सलाद के रूप में भी अपने चाहे रोटी खाएं पराठा खाएं तो ज़रूर इसको शामिल करें। और ये स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभदायक है, और क्योंकि इसमें फॉलिक एसिड और विटामिन के होता है। तो चलिए यहाँ पर ये चना भून रहे हैं और तो चलिए यहाँ पर मैं दे देती हूँ सबको। और कई बार ऐसे कमेंट्स भी आ जाते हैं ना कि इतना चावल खाते हैं, ये खाते हैं तो डायबिटीज़ हो जाएगा, तो ये हो जाएगा। टच वुड हम लोगों को आज तक एक बीमारी नहीं है, क्योंकि हम लोग जो भी खाना खाते हैं हेल्दी खाते हैं और घर का बना हुआ खाना खाते हैं। तो देखिए मतलब ये सब मतलब लिखते हैं ना तो पढ़ने में भी बहुत ख़राब लगता है। तो चलिए कोई नहीं, अपना अपना लोगों का सोच है, लोग को जो पसंद आता है लिखते हैं, तो इसके लिए मुझे कोई नाराज़गी भी नहीं है। आप लोग मेरी फैमिली है, जो अच्छा लगता है आप लोग लिखते हैं। तो चलिए यहाँ पर ये टमाटर है और बैगन है तो मैं पका लेती हूँ। और जब तक टमाटर बैगन पक रहा है तब तक मैं आलू गोभी की भुजिया काट लेती हूँ। तो देखिए बहुत सारे ऐसे टिप्स भी मिल जाएंगे कि एक साथ ना फटाफट से एक थाली में इतना ज़्यादा जायका बना लेंगे तो मतलब कई लोगों को ऐसा लगता है कि बाप रे इतना खाना अकेले कैसे बनाएंगे। तो देखिए मतलब एक तरह से ना ये सब टिप्स भी आप लोग मतलब फॉलो ज़रूर कीजिए। बहुत ईजी तरीके से आप घर की फैमिली को आप हेल्दी खाना बना करके खिला सकते हैं। अब देखिए मेरा जब तक आलू बैगन पक रहा है तब तक मैं भुजिया काट लूँगी, जब तक भुजिया मेरा होगा तो दूसरा काम कर लूँगी। तो ये सब मैं अपने वीडियो के माध्यम से टिप्स भी देती हूँ और बहुत सारे आइडियाज़ भी आ, आ जाते हैं कि देखिए सिंपल सा जो भी आपके पास सब्जी है तो उससे भी आप बहुत तरह का जायका जो है ना सिंपल तरीके से हेल्दी आप स्वादिष्ट थाली बना सकते हैं। और यहाँ पर आलू गोभी काटने के बाद चलिए मैं धो लेती हूँ और धोने के बाद चलिए बैगन भी मेरा पक रहा है। बहुत सारे मतलब काम बीच बीच में मैं करती भी रहती हूँ और यहाँ पर जो भी एक्स्ट्रा बर्तन भी होते हैं वो भी धोते जाती हूँ। कई बार ऐसे कमेंट्स आ गए कि आप खाना बनाते बनाते बर्तन धोते धोते दिखाने लगती हैं। तो देखिए ये सब मैं ज़रूर अपनी जो भी सिस्टर लोग हैं तो उनको मैं टिप्स भी देती हूँ कि देखिए एक्स्ट्रा जो बर्तन होता है ना, अगर आप विदाउट मेट काम करते हैं तो आप जल्दी जल्दी से जो एक्स्ट्रा बर्तन है उसको भी धोते जाएँ, तो इससे आपका काम भी ईजी हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पर बैगन टमाटर पक गया है तो मैं निकाल लेती हूँ। और अभी बैगन काफ़ी ताज़े ताज़े मार्केट में आ रहे हैं तो ये तुरंत पक जाता है। और लिट्टी चोखा का भी काफ़ी फरमाइश आया हुआ है आप लोगों का, तो मैं ज़रूर बनाऊँगी। और क्योंकि देखिए मतलब सब लोगों का रिक्वेस्ट मानना पड़ता है और क्योंकि ये जो सिंपल मैं थाली बनाती हूँ ना तो बहुत ही बिहारी और देसी तरीके से जो थाली दिखाती हूँ। और लिट्टी चोखा में थोड़ा सा तैयारी करना पड़ता है, लेकिन मैं जल्द recipe लेकर के आऊँगी। और यहाँ पर देखिए मैं चना भुनी हूँ ना तो इसलिए वो थोड़ा सा काला लग रहा है, तो आप लोग इसको इग्नोर कीजिएगा। यहाँ पर थोड़ा सा हींग, जीरा और सूखी मिर्च के साथ मैं तड़का लगाती हूँ। कई बार ऐसा कमेंट्स आ जाता है कि दाल है या पानी है, तो देखिए हम लोग इसी तरह का दाल खाते हैं। आपको गाढ़ा खाना है दाल तो इसको गाढ़ा बना ले, और अरहर की दाल बनाइएगा ना तो वो पतला ही अच्छा लगता है। चना का, मूंग का दाल ये सब जो होता है ना गाढ़ा खाने की चीज़ है, लेकिन अरहर का दाल आप पतला जीरा से छौंका हुआ खाइए ना, बहुत स्वादिष्ट लगता है। और अब मैं भुजिया बना लेती हूँ। तो भुजिया में तेल, तेल जब गर्म हो जाए तो इसमें आधा चम्मच मेथी डाल दें, एक देसी मिर्च डालूंगी। और आज मैं एकदम काली मिर्च वाला भुजिया मैं बनाऊंगी। एक बनारस से हमारे एक मतलब सिस्टर का बहुत अच्छा मतलब रिस्पांस मिलता है कि भाभी जी आपका जो मतलब recipe देख करके हम लोग ट्राई करते हैं तो हमारे बच्चे भी खाते हैं। तो आप लोगों का दिल से धन्यवाद है, आप लोगों का इतना प्यार मिल रहा है तभी मैं अपनी किचन से निकाल करके जो भी simple recipe बस आपके तक ले करके आ रही हूँ। और यहाँ पर आलू गोभी डाल देने के बाद इसमें बस नमक डाल दे और हल्दी डाल दूँगी। और बेसिक मसाले मैं पीस के रखती हूँ, दो दिन के लिए मैं पीस लेती हूँ और वो मसाले को मैं डाल दूँगी, जिसमें एक बार मैं दिखाई भी थी, जिसमें अदरक, लहसुन, जीरा और काली मिर्च पीस करके रख लेती हूँ, वो दो चम्मच डाल करके। अब क्या करना है ना कि इसको ढाँक करके चला ले अच्छी तरह से पहले, और ढाँक करके छोड़ दें और ये भुजिया एकदम होता रहेगा। जब भुजिया पक जाएगा तब हम तेज़ आंच करके एकदम लाल करके भून लेंगे। तो ये सब जो है ना बहुत आसान तरीके से जो है ना आप भुजिया भी बना लीजिएगा और ऐसा नहीं कि गोभी टूट जाएगा, तो देखिएगा भुजिया बन जाएगा तो कितना स्वादिष्ट बनता है। अब इसको ढक देंगे, इसमें लाल मिर्च ना डालें। तो चलिए अब यहाँ पर धनिया पत्ता है मेरे पास फ्रेश और ये हरी मिर्च है, देख ले कितना तीखा खाना चाहते हैं। तो अब चलिए इसको मैं हरा धनिया और मिर्च को मैं पीस लेती हूँ, तब तक मेरा भुजिया भी हो रहा है और बैगन भी मेरा पक गया है। तो चलिए इसको पहले मैं धनिया पत्ता पीस लेती हूँ। तो बैगन का भरता आज मैं किस तरह से बनाने वाली हूँ, वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। मेरी वीडियो पसंद आती है तो थोड़ा सा मुझे सपोर्ट करें और थोड़ा वीडियो को शेयर भी कर दें तो मेरे लिए काफ़ी अच्छा होगा। तो चलिए यहाँ पर अब भुजिया है ना तो एकदम पक गया है, आलू भी पक गए हैं, गोभी भी। तो अब तेज़ आंच करके क्या करना है ना कि देखिए एकदम से पक गए हैं, तो तेज़ आंच करके एकदम लाल करके भून ले। ये काली मिर्च वाला भुजिया भी मेरा तैयार हो गया। अब चलिए बैगन को हम छील लेते हैं और इसमें लहसुन भी पका हुआ ना, बहुत ही सौंधी सौंधी खुशबू आती है। और गांव के देसी चूल्हे पे ये सब बैगन का चोखा, आलू का चोखा खाइए ना, बहुत अच्छा लगेगा। और आ, मैं तो मतलब झारखंड से बिलोंग करती हूँ और हमारे यहाँ चूल्हे के मतलब कोयले पे खाना शुरू से बना है और उसमें मतलब आलू पका हुआ उसका चोखा, वो सब सौंधी सौंधी मतलब एकदम स्वाद वाला जो चोखा होता है ना, वो सब ये गैस चूल्हे का मतलब स्वाद बनता तो है खाना स्वादिष्ट, लेकिन वो स्वाद नहीं आ पाता है। तो चलिए यहाँ पर बैगन और टमाटर भी पक गया है, तो सबको अच्छी तरह से भरता बना लेना। अभी काफ़ी गर्म है। और यहाँ पर बस सिंपल सा हम डालेंगे नमक, जितना स्वाद के अनुसार, देख ले कितना आप तेज़ खाना चाहते हैं। और देखिए हाथ से ही बिहारी घरों में जो होता है ना, हम लोग देसी खाना, बिहारी नहीं बोलूँगी, जो देसी खाना बनता है ना हाथ से ही बनते हैं और हाथ से बनाया हुआ खाना ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। तो यहाँ पर अच्छी तरह से ये बैगन का भरता बना लेना है। और ये गोल वाला बैगन होता है ना तो उसका ही भरता ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। तो चलिए ये आलू और टमाटर जो है ना उसको अच्छी तरह से बैगन के में मिला करके और बहुत अच्छी तरह से भरता बना लेना है। तो चलिए अब इसमें जो हम मसाले डालेंगे तो उसमें देखिए ये जो धनिया पत्ता मैं पीसी हूँ ना उसको भर के दो चम्मच डाल दें। इतना स्वादिष्ट ये मतलब भरता लगता है ना, एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। और इसको अच्छी तरह से आप पाँच मिनट समय दें मिलाने के लिए और धनिया पत्ता के फ्लेवर में आलू बैगन को बहुत अच्छी तरह से मिला ले। उसके बाद ये एक बड़ा कटा हुआ प्याज है, ये प्याज बहुत स्वादिष्ट लगता है ये बैगन का भरता में। और हरी मिर्च नहीं डाल रही हूँ क्योंकि धनिया का पत्ता में ये हरी मिर्च है। और इसमें अच्छी तरह से सान लेने के बाद इसमें हम डालेंगे कच्चा सरसों का तेल। सरसों का तेल जो होता है ना चोखा में ज़रूर पड़ता है, चाहे तो आलू का चोखा बनाए, बैगन का भरता बनाए, तो कच्चा सरसों के तेल का जो फ्लेवर होता है ना बहुत ही स्वादिष्ट होता है। तो एक चम्मच भर के इसमें हम कच्चा सरसों का तेल डाल देंगे और बहुत अच्छी तरह से चला ले। और ये ना अगर सत्तू का पराठा भी बनाते हैं ना तो ये बैगन का भरता बना ले, बहुत स्वादिष्ट लगता है। तो चलिए ये बहुत ही स्वादिष्ट बैगन का भरता बन करके तैयार हो गया है। और आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मतलब आप लोग में से कौन सा ये बैगन का भरता ट्राई करने वाले हैं तो अपना ज़रूर कमेंट्स करके बताइएगा। और यहाँ पर देखिए भुजिया भी एकदम काली मिर्च वाला बन करके तैयार हो गया है। तो यहाँ पर देखिए मेरा फटाफट से काम भी हो जाता है और एक बार भुजिया चढ़ा दी तो मैं बैगन छील ली, तो इस तरह करके बहुत ईजी तरीके से मेरा काम हो जाता है। तो अब मैं आज ये छोटे वाले करेले हैं ना, तो इसका मैं सब्ज़ी बनाने वाली हूँ। करेले को थोड़ा सा ऊपर से मैं छील लूँगी, उसके बाद नमक पानी में डाल देना है और नमक पानी में डालने के बाद चार से पाँच पानी से फिर धो ले और बीच में आप कट लगा दें और देख लें कीड़े वगैरह तो नहीं है। और क्योंकि इसका बीज जो है ना बहुत ही अभी सॉफ्ट है, इसलिए मैं बीज नहीं निकाली हूँ। उसके बाद एकदम तेल में फ्राई कर लेना है। करेले लेने गई थी, लेकिन क्या होता है ना कि वो सब्जी वाले मतलब एक साइज़ का चुनने नहीं देते हैं और एक साइज़ का जब रहता है ना तो सब्जी देखने में भी अच्छा लगता है। एकदम तेल में लाल फ्राई करने के बाद इसको चलिए हम निकाल लेंगे और अब हम इसकी सब्जी बनाएंगे। तो इसको भर के भी सब्जी बनती है। तो देखिए अब तो ये सब जो है समर स्पेशल recipe होती है, तो मैं धीरे धीरे मतलब करेले के ही बहुत तरह से जायका मैं अपनी थाली में दिखाऊंगी। तो उसके बाद चलिए अब इसकी ग्रेवी हम तैयार करते हैं। तो ग्रेवी के लिए देखिए थोड़ा सा मैं सरसों लहसुन और का पेस्ट डालूंगी। सिर्फ सरसों लहसुन का पेस्ट है और इसमें जो देसी मिर्च होता है ना वो मैं सरसों के साथ पीस ली थी। और साथ में यहाँ पर एक टमाटर डाल देना है, देसी टमाटर। और इसको भूनना नहीं है तेज़ आंच पे, सरसों तेज़ आंच पे भूनने से उसका स्वाद कड़वा हो जाता है। थोड़ा सा हम नमक डालेंगे। और पहले मैं करेला में नमक डाल दी थी। नमक डालने से क्या होता है ना, नमक पानी में डालने से तो उसका कड़वापन थोड़ा सा दूर होता है। और हल्दी डाल करके अब क्या करना है, फ्राई करेले को इसमें डाल देना है। और इससे क्या होगा ना कि आपके करेले के साथ ना मसाले बहुत अच्छी तरह से भुनेंगे। और कोई भी मैं जो सब्ज़ी बनाती हूँ ना तो इसी तरह से मसाले मैं तैयार करती हूँ। तेज़ आंच पे मैं कभी मसाला नहीं भूनती हूँ। इससे इसका स्वाद ना देखिए मसाले तो भून जाते हैं लेकिन वो उतना स्वाद नहीं हो पाता। धीमी धीमी आँच का भुना हुआ मसाला और बहुत सब्जी को स्वादिष्ट बनाता है। तो चलिए ये पाँच मिनट भूनने के बाद अब इसमें हम डाल देंगे पानी और एकदम धीमी धीमी आंच पर इसको एकदम छोड़ देंगे। तब तक जो एक्स्ट्रा मेरा जो काम है, एक्स्ट्रा बर्तन वगैरह है तो उसको भी मैं क्लीन करके निकाल देती हूँ। लेकिन मैं इसमें ऐड नहीं कर रही हूँ। बहुत सारे सिस्टर का ऐसा कमेंट्स आ जाता है कि बीच में बर्तन वाश भी दिखाने लगती हैं। तो देखिए ये सब्जी बन करके तैयार है और इसको तोड़ करके देख लेती हूँ। देखिए बहुत अच्छी तरह से गल गया है और इसके अंदर के बीज ना अभी बहुत सॉफ्ट है। और अगर बड़े करेले की बनाना चाहते हैं तो बीज को आप निकाल दें तो बहुत स्वादिष्ट बनता है। करेले को चाहे आप भुजिया में खाएं या सब्जी में खाएं, करेले भी काफ़ी हेल्थ के लिए भी बेनिफिशियल है। तो चलिए ये बहुत अच्छी तरह से बन गया है। तो अब मैं थाली लगाना शुरू करती हूँ। थाली में और क्या-क्या जायका होने वाला है वीडियो के एंड तक आप लोग बने रहिएगा और फुल वॉच कीजिएगा, क्योंकि पूरी जो मतलब थाली की recipe मैं दिखाती हूँ और जिसमें आप लोगों को अच्छा भी लगता है। और अगर मैं रे, recipe नहीं दिखाऊं तो बहुत सारे ऐसे कमेंट्स भी आ जाते हैं कि आप कौन सी recipe बनाए हैं उसका फुल वीडियो भी दिखाएं। तो चलिए मैं सोचती हूँ कि जो दो recipe है अपने थाली के लिए जो बनाती हूँ आपके साथ ज़रूर शेयर करूँ। तो यहाँ पर देखिए ये स्वादिष्ट सा करेला का सब्जी बन करके तैयार है। तो चलिए अब थाली लगाना शुरू करती हूँ और यहाँ पर और यहाँ पर चलिए मैं अब थाली लगाना शुरू करती हूँ और थाली में हमेशा की तरह निकाल दूँगी गर्मा गर्म चावल। चावल थाली में सर्व करने से पहले हमारे जितने भी बगीच लोग हैं ना तो उसको भी खाना दे देती हूँ। एक कमेंट्स हमारी सिस्टर का आया था कि थाली में सबसे पहले नमक और ये सब लगाना चाहिए। तो देखिए आपका एकदम कमेंट्स मतलब जेन्यून है और मैं अब इस चीज़ को फॉलो करूँगी और मतलब थाली लगाने से पहले नमक ये सब पहले परोसना चाहिए। और बहुत सारा ऐसा कमेंट्स भी आता है जिससे मुझे मतलब मुझे लगता है कि नहीं ये चीज़ को फॉलो करना चाहिए। तो आपको बहुत बहुत दिल से धन्यवाद है। तो चलिए यहाँ गरम गरम दाल चावल लगाने के बाद मैं जो धनिया पत्ता का फ्लेवर वाला बैगन और टमाटर की भरता लगा देती हूँ और साथ में ये स्वादिष्ट सा करेला का सब्जी है। तो ये लहसुन के साथ ही ना आप देसी मिर्च को पीस लेंगे ना तो एकदम देसी वाला स्वाद आएगा। और उसके साथ मैं लगा दूँगी आलू और गोभी की भुजिया। ये काली मिर्च वाला है, बहुत कम लाल मिर्च का यहाँ पर फ्लेवर है। और यहाँ पर देखिए ये भुजिया बहुत स्वादिष्ट लगता है। दाल में चाहे तो आप घी भी खा सकते हैं। और यहाँ पर चलिए लगाने के बाद और एक पापड़ में सेक दूंगी और और यहाँ पे लगा देती हूँ पापड़। तो I hope कि आज की सिंपल सा थाली भी पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।